नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट एरो इंजन की तरफ से। रिसेंटली भारत और यूएस के बीच जनरल इलेक्ट्रिक की four one four I N S six series के इंजन के लिए डील को साइन किया गया, जिसमें जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से भारत को अपनी G four one four I N S six engine को लोकल मैन्युफैक्चरिंग के साथ करीब करीब 80% टेक्नोलॉजी को देने का वादा किया गया और फ्यूचर में लार्जर ऑर्डर मिलने पर यहाँ पे 100% टीओटी का ऑप्शन रखा गया। लेकिन इसमें अभी के लिए भारत को इंजन की कोर टेक्नोलॉजी और इसकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट नहीं दिया गया। ये सब देखने के बाद Safran की तरफ से रिसेंटली पेरिस एयर शो के दौरान AMCA की टीम को अपनी पेविलियन पर बुलाया गया था, जिसमें AMCA की चीफ डिजाइनर और बाकी सभी ऑफिशियल मौजूद थे और उनको इस दौरान Safran की तरफ से अपनी एरो इंजन का ऑफर दिया गया था और किस तरीके से Safran भारत के साथ जॉइंटली एक इंजन को बना सकता है जो कि AMCA के लिए या भारत की किसी भी फ्यूचर फाइटर जेट के लिए एक आइडल इंजन हो सकता है, इसका एक डेमोन्स्ट्रेशन दिखाया गया था। इस अवसर पर Safran की तरफ से ये बात भी क्लियर कर दिया गया था कि अगर भारत Safran के साथ एक इंजन को जॉइंटली बनाने की कोशिश करता है तो इसमें Safran भारत को इंजन की कंप्लीट टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करने वाला है, साथ ही इसमें भारत को इंजन की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट भी मिलने वाला है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसके बाद भारत का इस इंजन के ऊपर फुल कंट्रोल भी होने वाला है और इसमें भारत जिसे चाहे इसको एक्सपोर्ट कर सकता है। इसके अलावा Rolls Royce की तरफ से भी पहले से ही भारत को लगभग सेम तरीके का ऑफर दिया गया था और अब ये दोनों जनरल इलेक्ट्रिक की फ्यूचर ऑफर को काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें AMCA की मार्क टू वर्जन के लिए जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से अभी अपनी G four one four I N S six engine की एक मॉडिफाइड वेरिएंट को या ट्विस्टेड वेरिएंट को ऑफर करने की बात किया जा रहा है, लेकिन उसमें भी भारत को कितना टेक्नोलॉजी वो लोग ऑफर करेंगे ये बताया नहीं जा सकता। पर अभी उसकी काउंटर में जो ऑफर भारत को दिया जा रहा है वो दोनों ही ऑफर भारत को काफ़ी बेहतरीन ऑफर मिल रहे हैं। अगला अपडेट indian एयरफोर्स की एरियल टैंकर को लेके। अभी indian एयरफोर्स की फ्लीट में जितने भी एरियल टैंकर मौजूद है ये indian एयरफोर्स की वर्तमान की ज़रूरतों के हिसाब से काफ़ी नहीं है और ऊपर से अभी हमारे पास जो I L seventy eight based aerial tanker मौजूद है इनकी सर्विस अवेलेबिलिटी 50% से कम रहती है, जिस वजह से indian एयरफोर्स की तरफ से भी नए एरियल टैंकर को हासिल करने का फैसला किया गया था और एकदम से इनको खरीदने में देरी होने की वजह से indian एयरफोर्स की तरफ से कुछ एरियल टैंकर्स को पहले वेट लीज के तौर पर लेने का फैसला किया गया था। लेकिन प्रॉब्लम ये कि इस टेंडर में कोई भी अपनी एरियल टैंकर को indian एयरफोर्स को लीज पर देने के लिए इंटरेस्टेड नहीं हुआ था। इसका मेजर कारण ये कि जैसे कि इसको indian एयरफोर्स इस्तेमाल करने वाला है तो जाहिर सी बात है कि जरूरत पड़ने पर इसको जंग जैसे हालात में इस्तेमाल किया जाएगा और जंग जैसे हालात में अगर टैंकर ऑपरेट करता है उसमें कुछ टैंकर को नुकसान होता है तो इसका जो सारा नुकसान होगा वो लीजिंग कंपनी को नुकसान होगा। इसी वजह से कोई भी इनिशियली इसमें indian एयरफोर्स के साथ डील करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं था। पर अभी एक बार फिर से indian एयरफोर्स की तरफ से सेम तरीके से एरियल टैंकर को लीज पर लेने का फैसला किया जा रहा है, जिसमें indian एयरफोर्स की तरफ से अभी एयरबस की ए थ्री थर्टी एयरक्राफ्ट को एम आर टी टी फॉर्मेट में कन्वर्ट करके लीज पर ऑपरेट करने का प्लान किया जा रहा है, क्योंकि ये एक बहुत ही बेहतरीन और भरोसेमंद प्लेटफॉर्म रहा है और वाइडली इसका इस्तेमाल सेम रोल के लिए किया जा रहा है। लेकिन अभी indian एयरफोर्स की तरफ से अपनी कंडीशंस में कुछ बदलाव किया जा रहा है। अभी indian एयरफोर्स की तरफ से इनको सिर्फ ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल करने का फैसला किया गया, यानी कि जिन A three thirty M R T T aircraft को अभी लीज पर लिया जाएगा उनको हम indian एयरफोर्स के पायलट्स को एरियल रिफ्यूलिंग की ट्रेनिंग को प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। और आप सभी यकीन नहीं करेंगे, एरियल रिफ्यूलिंग बहुत ही टफ प्रोसेस होता है, जिसके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज होना काफ़ी ज़रूरी है और इसके लगातार प्रैक्टिस भी करना ज़रूरत होता है। लेकिन अभी हमारे पास सफिशिएंट टैंकर ना होने की वजह से हर हफ्ते indian एयरफोर्स की तरफ से लगभग 100 घंटे की ट्रेनिंग शेड्यूल को सही तरीके से करने में दिक्कत आ रही है और इसी वजह से indian एयरफोर्स की तरफ से भी ए थ्री थर्टी एयरक्राफ्ट को लीज पर लेने का फैसला किया जा रहा है, जिनको सुखोई, रफाल और तेजस जैसे एयरक्राफ्ट को एरियल रिफिलिंग करने के लिए और पायलट्स को एरियल रिफिलिंग की ट्रेनिंग को प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। और सिर्फ ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल करने की वजह से अभी उम्मीद किया जा रहा है कि जो लीजिंग कंपनी है वो अभी अपने एयरक्राफ्ट को भारत को देने के लिए इंटरेस्ट दिखा सकते हैं। अभी एग्जैक्टली कितने सालों तक हम इन टैंकर को लीज पर लेके ऑपरेट करने वाले तो बताया नहीं जा सकता, लेकिन कम से कम यहाँ पे 4 से 5 साल के लिए इनको लीज पर लेने की उम्मीद किया जा रहा है। अगला अपडेट ब्रह्मोस मिसाइल को लेके है। आप सब ये बात अच्छी तरीके से जानते होंगे कि भारत के पास अभी जितने भी क्रूज मिसाइल मौजूद हैं उन सभी में ब्रह्मोस सबसे खतरनाक मिसाइल है और सबसे तेज मिसाइल है। और अभी भारत इसको खुद इस्तेमाल करने के साथ साथ अपनी फ्रेंडली देशों को एक्सपोर्ट करने की प्रक्रिया को भी स्टार्ट कर चुका है। सबसे पहले तो फिलीपींस की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदा गया था और इनिशियली इसकी लैंड बेस्ड वेरिएंट को खरीदने के बाद फिलीपींस की तरफ से इसकी एडिशनल ऑर्डर करने की उम्मीद किया जा रहा है। लेकिन इसी बीच ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरफ से बात बताया जा रहा है कि उनको अभी ब्रह्मोस को एक्सपोर्ट करने के लिए लगभग 6 देशों की तरफ से ऑर्डर मिलने वाला है, जिसमें से फिलीपींस के अलावा वियतनाम और इंडोनेशिया दो मेजर एक्सपोर्ट कस्टमर बनने वाले हैं और इन दोनों के साथ ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर बातचीत जो है काफी आगे बढ़ चुका है। वियतनाम की तरफ से भी भारत के साथ ब्रह्मोस को खरीदने के लिए लगभग 625 मिलियन डॉलर की एक डील को फाइनल किया जाने वाला है, जिसको लेकर बातचीत चल रही है। लेकिन अभी जिन 6 देशों को ब्रह्मोस को एक्सपोर्ट करने की बात की गई उसमें से 3 देशों के नाम बताए नहीं जा रहे। अब 6 में से 3 देश जो है फिलीपींस, वियतनाम और इंडोनेशिया होने वाले, और इनको ब्रह्मोस मिसाइल को बेचना एक डायरेक्टली भारत का जो आर्कटिक पॉलिसी है उसको दर्शाता है और इनडायरेक्टली इसको china को दिक्कत होने वाली है। लेकिन बाकी जो 3 ऑर्डर की बात किया जा रहा है वो शायद मिडिल ईस्ट कंट्री हो सकते हैं या फिर लैटिन अमेरिकन कंट्री होने की उम्मीद किया जा रहा है। अगला अपडेट भारत और जापान की तरफ से है। लगभग 1-2 महीने पहले मैंने आप सभी को बताया था कि भारत और जापान के बीच अभी खास एमओयू को साइन किया जा रहा है, जिसके चलते जापान की तरफ से अभी भारत को अपनी सबसे एडवांस स्टेल्थ एंटेनाज को सप्लाई किया जाएगा, जिसे मास्ट कहा जाता है।
इसका नाम यूनिकॉर्न है और इसकी खास बात यह कि ये मास्ट एक सिंग या हॉर्न का शेप का और इसके अंदर एक नहीं बल्कि मल्टीपल एंटीना और सेंसर मौजूद है। और इस एक मास्ट के अंदर डाटा लिंक सिस्टम और टैक्टिकल कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए जरूरी सभी सिस्टम को इंटीग्रेट किया गया। अब नॉर्मली जब किसी जहाज में सभी सिस्टम को या ऐसे सभी सिस्टम को इंस्टॉल करने की कोशिश की जाती है तो इसके लिए अलग-अलग एंटीना और सेंसर को अलग-अलग जगह पर इंस्टॉल किया जाता है, जो कि जहाज की आरसीएस को इंक्रीज कर देते हैं। पर ये जो एंटीना है ये खास करके स्टेल्थ प्रोफाइल को बनाए रखने के लिए डिज़ाइन किया गया। अभी पता चला है कि इन मास्ट को आगे चल के भारत अपनी फ्यूचर वॉरशिप्स में इस्तेमाल करने वाला है और इसे अभी integrated mast united combined radio antenna short में नोरा 50 कहा जा रहा है। और ये एक all in one tactical air navigation, data link और कम्युनिकेशन सिस्टम है। अब नोरा 50 को इस्तेमाल करने के कई फायदे हैं। सबसे पहले तो इसका वेट बाकी किसी भी सिस्टम के मुकाबले काफ़ी हल्का होने वाला और इस एक ही मास्ट के अंदर सभी सिस्टम मौजूद है, जिस वजह से हमें शिप्स में मल्टीपल लोकेशन में मल्टीपल एंटीना को या आइटम को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जिससे स्पेस और टाइम दोनों बचने वाला है। इसके अलावा इसको इंस्टॉल करना भी बाकी किसी भी सिस्टम के मुकाबले काफ़ी आसान होने वाला है, जिस वजह से अभी indian नेवी की तरफ से अपनी फ्यूचर शिप्स में इसको इस्तेमाल करने का फैसला किया गया है। अगला update twin engine deck based fighter की तरफ से, जिसे अभी indian नेवी की सभी एग्जिस्टिंग कैरियर बेस्ड मिग 29 के फाइटर जेट्स को रिप्लेस करने के लिए डेवलप किया जा रहा है। ये एक सेमी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट होने वाला है, जिसे खास करके indian नेवी के लिए अभी डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है। पर इसे अभी डेवलप करने के लिए जो फंड चाहिए होता है इसको अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से सैंक्शन नहीं किया गया। और इसी बात को लेके अभी एडीए की तरफ से बात बताया जा रहा है कि अगर इसकी डेवलपमेंट के लिए अभी फंड्स को एलोकेट नहीं किया गया तो इसकी डेवलपमेंट का जो टाइमलाइन है वो 2 से 3 साल तक डिले हो सकता है। अभी उम्मीद किया जा रहा है कि twin engine deck based fighter को डेवलप करने के लिए एडीए को जो फंड्स की ज़रूरत है उसे 2024 से 2025 के बीच जाके सैंक्शन किया जाएगा। और इस पर एडीए का ये कहना है कि फंड्स को सैंक्शन करने के बाद इसकी पहली प्रोटोटाइप को बनाने के लिए हमको मिनिमम 2 से 3 साल का टाइम लग जाएगा। पहले बताया गया था कि 2023 में twin engine deck based fighter के लिए फंड्स को एलोकेट कर दिया जाएगा, लेकिन इसको अभी 1 से 2 साल डिले करने की बात सामने आ रहा है। अब एडीए की तरफ से बात कहा जा रहा है कि इन सब के बावजूद भी एडीए की तरफ से अभी twin engine deck based fighter के प्रिलिमिनरी डिजाइन रिव्यू को कंप्लीट कर लिया गया है। साथ ही इसके बाद इसकी मॉडल की हाई स्पीड सुपरसोनिक कैरेक्टरिस्टिक को भी टेस्ट किया जा चुका है। अभी बस इसके प्रोटोटाइप को बनाने की कोशिश किया जा सकता है, लेकिन ये तभी संभव होने वाला है जब इसके लिए फंड को सैंक्शन किया जाएगा। अब ईडी का ये भी कहना है कि AMCA को डेवलप करने के लिए अभी पहले फंड की जरूरत है, जिस वजह से पहले AMCA को डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से फंड्स को सैंक्शन किया जा रहा है और इसके बाद जाके twin engine deck based fighter को डेवलप करने के लिए फंड्स को एलोकेट किया जाएगा और इसी वजह से इसका जो डेवलपमेंटल टाइमलाइन था वो थोड़ा डिले हो सकता है। साथ ही पहले जो प्लान किया गया था कि 2030 के आसपास नेवी की सभी मिग 29 के फाइटर जेट को रिप्लेस करना शुरू कर दिया जाएगा, तो यह भी प्रोसेस जो है ये थोड़ा डिले हो सकता है, क्योंकि जब तक twin engine deck based fighter develop नहीं होता है तब तक हम मिग 29 को रिप्लेस नहीं कर सकते हैं।
अगला अपडेट भारत की next generation close combat missile को लेके, जिसे हम हीट सीकिंग मिसाइल कह सकते हैं। अभी के लिए हम इस सेगमेंट में आर सेवेंटी थ्री मिसाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं और कुछ एयरक्राफ्ट में अभी हम माइका और एस राम जैसे मिसाइल का भी इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पर Indian air force Russian origin R seventy three missile को भी एक नेक्स्ट जनरेशन क्लोज रेंज की मिसाइल से रिप्लेस करना चाहता है, क्योंकि ये मॉडर्न थ्रेट के खिलाफ उतना इफेक्टिव नहीं रहा है, जबकि एस राम जैसे मिसाइल को भी किसी भी काउंटर में जैसे डिफीट कर पाना बहुत ही मुश्किल बताया जाता है। और इसका मेन कारण इसमें इस्तेमाल होने वाली डुअल इंफ्रारेड इमेजिंग सीकर है, जो कि नॉर्मल इंफ्रारेड सीकर के मुकाबले कई गुना अच्छे तरीके से अपने टारगेट को लॉक करके रख सकता है, साथ ही फ्लेयर्स को फिल्टर आउट कर सकता है। तो अभी ऐसे एक इंडिजिनस मिसाइल को डेवलप करने का प्लान किया गया था, जिसे अभी अस्त्र आईआर वेरिएंट कहा जा रहा है और इनिशियली इसे हमारी एग्जिस्टिंग अस्त्र मार्क वन मिसाइल को ही बेस करके, यानी कि उसी की एयरफ्रेम का इस्तेमाल करके बनाने का प्लान किया गया था और, और सामने से इसकी आरएफ सीकर को एक इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर से रिप्लेस करने का प्लान किया गया था, जिसे इसको काफ़ी जल्दी डेवलप किया जा सकता था। लेकिन अभी Drdo की तरफ से और indian एयरफोर्स की तरफ से आपस में बातचीत करके डिसीजन लिया गया कि वो अभी एकदम से एक नए मिसाइल को डेवलप करने वाले हैं, जिसे आप सभी अस्त्र आईआर या फिर next generation close combat missile कह सकते हैं। अब इसका एक मेन कारण इस मिसाइल की मैन्यूवरेबिलिटी को बेहतर करना होने वाला है, क्योंकि जो वीवीआर मिसाइल होते हैं उनको उतनी साफ टर्न्स लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, जबकि क्लोज कॉम्बैट में जो मिसाइल इस्तेमाल होते हैं उनको किसी भी वीवीआर मिसाइल के मुकाबले ज़्यादा मैन्यूवरेबल होना पड़ता है, ताकि वो हाई जी टर्न्स को ले पाए और ऑफबोर्ड साइड लॉन्च पैरामीटर को मैच कर पाए। अब इस मिसाइल की रेंज जो होगा वो लगभग 50 किलोमीटर तक होने वाला है, जिसे आगे चल के indian एयरफोर्स की तरफ से अपनी स्टैंडर्ड क्लोज रेंज की मिसाइल के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। अब इसको डेवलप करने के पीछे एक और कारण ये भी बताया जा रहा है कि अगर हम एस राम मिसाइल को भी ऑपरेट करते हैं और हमारे सभी आर सेवेंटी थ्री मिसाइल को हम लोग एस राम मिसाइल से रिप्लेस करने की कोशिश करते हैं तो ये मिसाइल हमको बहुत ही महंगे पड़ जाएंगे, जबकि अगर हम खुद ऐसी मिसाइल को बनाने लगते हैं तो ये हमें मिनिमम तीस परसेंट के आसपास सस्ता पड़ेगा। इस मिसाइल को भी खास करके स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के इंटरनल वेपन सेक्शन में भी फिट होने के लिए डेवलप किया जा रहा है, ताकि आगे चल के हम फ्यूचर में हमारी AMCA या किसी फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट में इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। और इसके साथ ही इसमें lock on after launch capability मौजूद होने वाला है, जिससे मिसाइल को हम पहले लॉन्च कर सकते हैं और उसके बाद ही अपने टारगेट को ट्रैक कर सकता है और लॉक कर सकता है, जो कि इसे डॉग फाइट के दौरान बेहतर एंगेजमेंट कैपेबिलिटी दे सकता है। अगला अपडेट Tejas mk2 की तरफ से। आप सभी को ये बात शायद पता होगा कि अभी Tejas mk2 की जो पहली प्रोटोटाइप है इसको बनकर तैयार होने में लगभग दो से तीन साल डिले होने वाला है, क्योंकि इनिशियली इसे 2021 में ही तैयार करने का फैसला किया गया था, फिर 2023 तक इसको डिले किया गया था, लेकिन अभी इसको फर्दर 2025 से 2026 तक डिले किया जा रहा है, जो कि बहुत ही चिंता की बात है, क्योंकि अगर हम इस तरीके से हमारे फाइटर जेट्स की डेवलपमेंट को डिले करते जाएंगे तो हम वक्त के साथ साथ ताल बिठाकर नहीं चल पाएंगे। साथ ही जो टेक्नोलॉजी हमारे पास मौजूद होगा वो बाकी सभी देशों के मुकाबले पीछे पड़ जाएगा। लेकिन अभी Tejas mk2 की टेक्नोलॉजी डायरेक्टर जो कि खास करके इसकी वेपन्स और एवियोनिक्स को देख रहे हैं, उनका ये कहना है कि Tejas mk2 दरअसल अभी अपनी पहले के डिज़ाइन के मुकाबले काफ़ी अलग होने वाला और अभी इसको स्टेल्थ को ध्यान में रखकर बनाने की कोशिश किया जा रहा है, जबकि पहले इसकी इनिशियल डेवलपमेंट के दौरान stealth Tejas mk2 programme में कोई प्राइमरी कंसर्न नहीं था। अब यहाँ पर अभी तक हमको Tejas mk2 का जो मॉडल दिखा जाता आ रहा है ये कहीं ना कहीं Tejas mk1 के साथ सिमिलर था और इसे आप Tejas mk1 की जो डिज़ाइन था उसका एक स्ट्रेच आउट वेरिएंट कह सकते थे, जिसे थोड़ा सा ऑप्टिमाइज किया गया था। पर अभी ये बताया जा रहा है कि अब Tejas mk2 का Tejas mk1 के साथ कोई भी डिजाइन सिमिलर नहीं रहने वाला है और ये पूरी तरीके से Tejas mk1 से अलग दिखने वाला है। अब ये सुनने के बाद जो सबसे बड़ा सवाल आता है या सबसे बड़ा सवाल पहला दिमाग में आता है वो ये है कि क्या अभी Tejas mk2 के डिजाइन को फिर से चेंज किया जा रहा है, क्योंकि एरो इंडिया शो के दौरान इसका जो मॉडल डिस्प्ले किया गया था उसको देखकर कहीं भी ये नहीं लग रहा था कि इसको स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की तरह डेवलप किया जा रहा है और ना ही उसके डिजाइन को सेमी स्टेल्थ भी कहा जा सकता है। लेकिन अभी इसके नाम के साथ स्टेल्थ प्रोफाइल का नाम ऐड करने से ऐसा लगने लगा कि शायद इसकी बेसिक डिजाइन को फिर से बदलने की कोशिश किया जा रहा है और शायद इसको ट्विन इंजन डेक बेस्ड फाइटर की तरह स्टेल्थ या सेमी स्टेल्थ बनाने की कोशिश किया जा रहा है और इसी वजह से इसकी डेवलपमेंट को फिर से 2 से 3 साल तक डिले किया जा रहा है। लेकिन ये सभी अभी के लिए एक पहेली की तरह होने वाला है जिसका जवाब हमको आने वाले वक्त में जाके पता चलने वाला है। पर अभी के लिए बताया जा रहा है कि Tejas mk2 में हम लगभग 90% के आसपास indian सिस्टम का इस्तेमाल करने वाले हैं और जाहिर सी बात है कि इसमें इंजन को छोड़ के बाकी जितने भी सिस्टम होने वाले वो सभी के सभी indian सिस्टम होने वाले हैं और इसकी इंजन को भी अभी हम लोग लोकली बनाने वाले हैं और इसमें काफ़ी हद तक indian सिस्टम का इस्तेमाल होने वाला है और इस वजह से इसमें मेड इन इंडिया सिस्टम का जो कंटेंट का मात्रा रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा रहने वाला और ये 90% से ज़्यादा होने वाला है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।